Hi guys welcome to my channel. आज की वीडियो जो है काफ़ी ज़्यादा हाईली रिक्वेस्टेड वीडियो है। काफ़ी टाइम से मुझे रिक्वेस्ट आ रही थी कि हम जो है दूसरे कंट्री में रहते हैं और जो चीज़ें मैंने बताई है dark stain mehndi में, तो वो चीज़ें वहाँ पे अवेलेबल नहीं है, तो प्लीज़ उसका कोई ऑल्टरनेट बताइए। तो आज की वीडियो जो है ना बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है। वीडियो को कहीं पर भी स्किप मत करना। वीडियो अगर आप लोगों के लिए थोड़ी सी भी हेल्पफुल रहती है और आप लोगों को थोड़ी सी भी पसंद आती है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करा करें और भी अच्छी अच्छी वीडियोज़ देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, let's get started. अच्छा, उसके बाद जो है यहाँ पे पंद्रह से बीस लौंग को मैंने ले लिया है। फ्रेंड्स, लौंग से जो है ना mehndi का कलर बहुत ज़्यादा गहरा आता है, mehndi बहुत अच्छी तरीके से रचती है और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है ना डार्कर जो स्टेन होता है ना वो लौंग से आप बहुत ही ईजीली पा सकते हो। तो लौंग जो है आपकी mehndi को बहुत ज़्यादा डार्क बनाने में हेल्प करता है और काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग भी रखता है mehndi को। तो ये मेथड आप बहुत ही ईजीली बना सकते हो और बहुत ही ईजीली वर्क भी करता है ये। तो उसके बाद जो है इसके अंदर मैंने एक चम्मच के करीब चाय पत्ती को ऐड किया है। हम कभी भी जो है नॉर्मल वाटर से मैंने mehndi को नहीं बनाया है, चाय पत्ती के पानी से ही मैंने बनाया है, लेकिन इस बार जो है मैंने उसमें लौंग को ऐड किया है क्योंकि डबल बेनिफिट्स हमको इसके मिलेंगे। उसके बाद यहाँ पे मैंने एक एम्प्टी बाउल ले लिया है। दो से ढाई चम्मच के करीब जो है मैंने यहाँ पे mehndi का पाउडर ले लिया है। फ्रेंड्स, बहुत सारे लोग ये क्वेश्चन पूछ रहे थे कि कौन सी कंपनी की mehndi लेनी है। तो गाइस, जो भी कंपनी की mehndi आपके पास अवेलेबल हो, जो भी आपको सूट करती हो, जो आप हमेशा से इस्तेमाल करते हो, वही mehndi को आप ले लीजिए। जो मुझे सूट करती है वो mehndi मैंने ली है। मैंने प्रीवियस वीडियो में भी आप लोगों को ये बताया था। और उसके बाद ये जितनी भी जो चाय पत्ती और लौंग जो है अच्छी तरीके से पक चुकी है और इसको जो है एक ग्लास से आधा ग्लास आपने करना है। और उसके बाद जो है इसमें मैंने ऐड किया है शुगर। गाइस, शुगर तो हर घर में अवेलेबल होती है, तो बिल्कुल भी इसको स्किप नहीं करना है और ये सारी ही चीज़ों को जो है अच्छी तरीके से मिक्स करना है। चाहे आप कोई भी mehndi ले लें, कौन सी भी कंपनी की mehndi ले लीजिए, लेकिन अगर आप इस मेथड से mehndi को बनाते हैं तो काफ़ी ज़्यादा गहरा कलर भी आएगा, dark stain आप लोगों को मिलेगा और बहुत ही ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग भी रहेगा। उसके बाद जो है छन्नी की मदद से जो लौंग और चाय पत्ती का पानी हमने ये किया था तो उसको अच्छी तरीके से मैंने छान लिया है। तो इसमें जितनी भी सारी गुडनेस है ये पानी में चाय पत्ती और लौंग की आ चुकी है। उसके बाद अच्छी तरीके से इसको मिक्स करना है। अच्छा गाइस, बहुत अच्छी तरीके से जो है मिक्स करना है, बिल्कुल भी लम्स वगैरह गांठें वगैरह बिल्कुल भी नहीं रहने चाहिए। जितनी अच्छी तरीके से आप mehndi को मिक्स करोगे ना उतना ही फाइन जो है पेस्ट आपको मिलेगा और उतना ही जो है अच्छा आपका कोन चलेगा। ठीक है, तो अच्छी तरीके से जो है मिक्स करने इस्तेमाल करना है।
का तेल आप लीजिए।
मस्टर्ड ऑयल हर कंट्री में आप लोगों को मिल जाएगा और ये बहुत ही ईजीली अवेलेबल भी हो जाता है और बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में आता है। तो मस्टर्ड ऑयल जो है एक चम्मच इसके में जो है आपको डालना है। गाइस, मस्टर्ड ऑयल के भी अमेजिंग बेनिफिट है, ये आपको बहुत ज़्यादा गहरा कलर देने में हेल्प करेगा और बहुत ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग रहेगा। मैंने बिल्कुल ही इस mehndi में तामझाम नहीं रखा है, बहुत ही ईजिली आप इसको बना भी सकते हो और बहुत ही अच्छे रिजल्ट आपको इसके मिलने वाले हैं।
तो गाइस सबसे पहले मैं आप लोगों को यहाँ पे बता दूँ कि बहुत सारे लोगों ने मुझे कमेंट किया था कि गुड़ किसे कहते हैं। तो गाइस मैं आप लोगों को एक चीज़ यहाँ पे बताना चाहूँगी, गुड़ जो है बहुत ही ईजीली आपको बनिया की शॉप में मिल जाएगा और बनिया की दुकान, जो भी किराने माल की दुकान होती है, वहाँ पे गुड़ आप लोगों को बहुत ही ईजिली मिल जाएगा। इसको इंग्लिश में जगेरी भी कहते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, अगर आपको कहीं पर भी नहीं मिल रहा है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूँगी, आप वहाँ से भी जाके इसको चेकआउट कर सकते हैं। ये जो गुड़ है आपको ऑनलाइन भी बहुत ही इजीली मिल जाएगा। तो सबसे पहले जो है गुड़ आपको लेना है और जिस तरीके से वीडियो में मैं बता रही हूँ इस तरीके से इसको कट कर लेना है, टुकड़े नहीं रखने हैं, इस तरीके से स्लाइसेस में इसको पतला पतला सा जो है कट कर लेना है। गाइस जितना पतला हम इसको कट करेंगे उतनी ही हमारी जो नेल mehndi है बनाने का मेथड आसान हो जाएगा। बहुत सारे लोगों ने कहा था कि हमारी नेल mehndi जो है बन नहीं पा रही है। आप लोगों को मैं ये टिप देना चाहूँगी कि बहुत ही बारीक और स्लाइसेस में इसको कट करें और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है टुकड़े बिल्कुल ना रखें। जिस तरीके से मैंने वीडियो में बताया ना, इस तरीके से आप इसको कर सकते हैं। अच्छा गाइज, और एक चीज़ मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी कि गुड़ दो तरीके के होते हैं, एक जो मैं आप लोगों को बता रही हूँ और दूसरा जो होता है वो ब्लैक होता है जो मुझे मिला नहीं है। उसके बाद यहाँ पे मैंने लिया है शुगर, ब्राउन शुगर मेरे पास पहले की पड़ी हुई थी तो मैंने इसको इस्तेमाल किया क्योंकि ब्राउन शुगर से जो नेल mehndi है इसका कलर बहुत ही ज़्यादा गहरा आता है और नेल जो है बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग और ब्यूटीफुल दिखते हैं। अच्छा, बहुत सारे लोग ये भी कमेंट करेंगे कि जो शुगर होती है वाइट शुगर वो भी ले सकते हैं क्या? तो बिल्कुल ले सकते हैं, लेकिन अगर आप ब्राउन शुगर लेते हैं तो कलर बहुत ज़्यादा गहरा आता है। अदरवाइज़ अगर आपके पास नहीं है तो आप वाइट शुगर भी ले सकते हैं। तो दो इंग्रेडिएंट से मैं आपको नेल mehndi बनाना बताऊंगी, बहुत ही ईजी मेथड है। आप इसको घर पे सिर्फ पाँच से दस मिनट के अंदर बना सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा बनाने में आसान है। तो सबसे पहले मैंने ले लिया है यहाँ पे पतीला और अच्छे से मैं आप लोगों को एक बात यहाँ पे बताना चाहूँगी कि अगर आपके पास पतरे का डिब्बा है कोई खाली तो उसमें भी आप बना सकते हैं। मैं यहाँ पे पतीले में बना रही हूँ। उसके बाद अच्छा क्वांटिटी जो मैं आप लोगों को बता दूँ, हाफ कप के करीब जो है आपने गुड़ ले लेना है और जो है हाफ से हाफ कप जो है वो आपने ब्राउन शुगर लेना है। अच्छी तरीके से दोनों को अच्छी तरीके से मिक्स करना है। इन दोनों को जो है अच्छी तरीके से जो है बहुत अच्छी तरीके से मिक्स करना है। आप यहाँ पे वीडियो में भी देख सकते हैं, बिल्कुल भी ऐसा ना हो कि ये शुगर अलग हो गुड़ अलग हो, नहीं, दोनों चीज़ों को बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स करना है। उसके बाद जो है आपको इसको साइड में इस तरीके से फैला लेना है और बीच में रख देना है एक बाउल। अच्छा, बहुत सारे लोगों ने ये कमेंट किया था कि हम कप रख सकते हैं क्या या फिर मिट्टी का दिया रख सकते हैं क्या, या मिट्टी का बाउल रख सकते हैं क्या। आप कप भी रख सकते हैं, मिट्टी का दिया भी रख सकते हैं, या फिर मैंने जो स्टील का बाउल रखा है वो भी आप रख सकते हैं। अच्छा, एक टिप मैं आप लोगों को यहाँ पे ये ज़रूर देना चाहूँगी कि साइड में आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इवनली अच्छी तरीके से आपको फैला लेना है और उसके बाद पानी से जो है एक और पतीला लेना है जिसमें पानी से भरा हुआ पतीला इसके ऊपर आपको रख देना है। और अच्छे से मैं आप लोगों को बता दूं कि गैस का फ्लेम जो है आपको लो रखना है, सबसे लो वाला फ्लेम जो है वो रखना है। और उसके बाद इस पे जो है अच्छी तरीके से आपने इसको कवर कर देना है।
अच्छा गाइस, जब अच्छी तरीके से जब ये ठंडा हो जाए पाँच मिनट के बाद, तो उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरा जो गुड़ और शुगर जो है उसका बहुत ही अच्छा सा नेल mehndi का जो अर्क है वो इस बाउल में जमा हो गया है। थोड़ा सा मैं आप लोगों को जूम करके भी बता देती हूँ। मैं आप लोगों को ये भी बता दूँ कि इस mehndi को, इस अर्क को बनाने में आपके पाँच से दस मिनट लगते हैं और तीन से चार महीने बहुत ही गहरा कलर जो है नेल पे ये आपके रहता है। और बहुत ही बारीकी से मैंने आप लोगों को इस वीडियो में बताया है कि बहुत सारे छोटे-छोटे जो टिप्स है इसमें मैंने कवर करने की कोशिश की है। आप देख सकते हैं कितना अच्छे से जो है अर्क इसमें जमा हो गया है। जो भी लोग ये कहते हैं कि हमारा बना नहीं या फिर फेल हो गया है, आप इस तरीके से बनाइएगा, आपका नहीं फेल होगा। बहुत ही इजी मेथड है और सबसे इम्पॉर्टेंट ही जब भी आप इसको टच करें तो ये पूरी तरीके से ठंडा हो जाना चाहिए, गर्म में बिल्कुल टच ना करें। अच्छा गाइज, एक टिप और मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी कि लास्ट वीडियो में जब मैंने अपलोड की थी नेल mehndi की, तो बहुत सारे लोगों ने क्वेश्चन किया था कि जो पतीला है ये साफ़ हो जाता है क्या, तो बहुत ईजीली हो जाता है। बस इसमें पानी भर के रात भर आपको रखना है, सुबह को इसको वॉश कर देना है, बहुत ही ईजीली जो है ये निकल जाता है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं बिल्कुल भी नहीं जला है और बहुत ही अच्छी तरीके से मेरा अर्क जो है ये बाउल में जमा हो गया है। उसके बाद जो है यहाँ पे मैं ले लूँगी एक बाउल और उसके बाद जो है ये मैंने जो अर्क बनाया है इसको मैं इसमें निकाल लूँगी। अच्छा गाइस, बहुत सारे लोगों ने मुझे एक क्वेश्चन किया था कि इसको हम एज अ mehndi अपने हाथों पे लगा सकते हैं क्या, तो मैं आप लोगों को बता दूँ कि फिंगर टिप पे और वो जो गोल टिक की डिज़ाइन होती है वो आप लगा सकते हो। कोन में भर के जो लगाना होता है वो ये तो अर्क है तो ये नहीं लगा सकते, लेकिन फिंगर टिप पे और फिर जो गोल टिक की mehndi होती है वो आप इससे ईजिली लगा सकते हो। फिंगर टिप का और जो गोल टिक्की mehndi होती है इसका कलर बहुत ज़्यादा गहरा आता है। मैदा ऐड करने से पहले आपको जो ये अर्क है वो फिंगर टिप और गोल टिक्की mehndi पे जो है आप लगा सकते हैं। मैदा ऐड करने के बाद जो है ये ओनली नेल्स पे लगती है और कलर जो है ना नेल्स का बहुत ज़्यादा गहरा आता है। तीन से चार महीने बहुत ही ईजीली रहता है। थ्री नाइट्स इसको आपको अप्लाई करना है। अगर आप और गहरा चाहते हैं तो चार से पाँच दिन अप्लाई करें। गाइस ये मेथड जितना बनाने में आसान है ना उतना ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। पाँच से दस मिनट आप लोगों को लगते हैं और मैंने जो जिस तरीके से वीडियो में आप लोगों को बताया है ना, बहुत ही बारीकी से मैंने समझाने की कोशिश की है। बहुत ही ईजीली आप इसको घर पे बना सकते हैं। अच्छा गाइस, बहुत सारे लोगों को ये भी क्वेश्चन थी कि हमारी जो चीनी है वो जल गई है, तो मैं आप लोगों को बता दूं कि आप इस मेथड से बनाइएगा ज़रूर और आप देखोगे कि बहुत अच्छी तरीके से सिर्फ पाँच से दस मिनट में आपका ये अर्क बन के रेडी हो जाता है। और ये आप यहाँ पे देख सकते हैं वीडियो में बहुत ही ज़्यादा कलर गहरा देता है आप लोगों को।
अच्छा गाइज़, एक चीज़ मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी कि मेरे चैनल पे आपको नेल mehndi गुड़ से और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ फर्स्ट पार्ट सेकंड पार्ट मैंने एक प्लेलिस्ट क्रिएट की है जो जिसका लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। ब्लैक नेल mehndi और mehndi नेल mehndi का कोन भी किस तरीके से घर पे बना जाए, सारे ही वीडियोस मेरे चैनल पे आप लोगों को मिल जाएंगे। सभी के लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। इसमें मैंने जस्ट थोड़ा सा मैदे को ऐड किया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, ताकि मैदे को ऐड करने का मकसद सिर्फ ये होता है कि थिकनेस अच्छी रहे, ताकि ये आपके नेल पे अच्छी तरीके से जो है चिपक जाए और आपका जो है नेल का कलर और ज़्यादा गहरा आ जाए। I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही हो। वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर करना, क्योंकि आपका एक एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। और भी अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, अपने फैमिली फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ ज़रूर शेयर करना। अगर आपको भी नेल mehndi बनाने में दिक्कत आ रही है तो इस मेथड से ज़रूर बनाइएगा, बहुत अच्छी से बनती है और कलर भी बहुत गहरा छोड़ती है ये mehndi. Thanks for watching my video and subscribe us for more videos.